नमस्कार दोस्तों मैं हूँ शिवं पंडित और आप देख रहे हैं gs.mantra इस वीडियो में हम आपको बतायेंगे परतम आंगल मैसूर युद्ध के बारे में अंग्रेजों की मैसूर राज से पहली लडाई के बारे में अंग्रेजों से मैसूर राज की चार बार लडाई हुए था, चार आंगल मैसूर युद्ध हुए थे पहला आंगल मैसुर उंद हुआ था 1767-1779 तक 1767-69 तक दुदिया आंगल मैसुरिउद हुआ था 1780-1784 तक तीसरा आंगल मैसुर उंद हुआ था 1790-92 तक 1790-792 और चोथा आंगल मैसुरिउद हुआ 1799 चालर सबसकувати तक 1799 ए पहले आंगल मैसूर युद्ध के समय मैसूर पर सासन था हैदर अली का हैदर अली ने अपना शुरुवाती जीवन एक घुलसवार के रूप में शुरू किया था और अपनी राजनेतिक कुसलता और कूटनेतिक सफलता दोनों के दम पर वह मैसूर का राजा बना बंगाल में अंग्रेजों को बड़ी आसान सी जीत मिली थी और इससे उन्होंने 1776 में हैदर अबाद के निजाम निजाम अली से संधी कर ली थी और मराठू और करनाटक से तो हैदर अली का पहले का ही दुस्मनी का नाता रहा था अब हैदर अली ने देखा कि निजाम मराठा और करनाटक तीन के तीनों उसके खिलाफ हैं लेकिन फिर भी वह विचलित नहीं हुआ और उसने फिर से कूटनीती से काम लिया और उसने मराठों को धन का प्रलोभन दिया और निजाम को प्रदेश का प्रलोभन दे कर अपनी और मिला लिया इस प्रकार अब निजाम और मराठे दोनों हैदर अली के साथ थे और तीनों के संयुक्त मोर्चे ने करनाटक पर आक्रमल कर दिया करनाटक पर आक्रमल उसने इंडारिक्टली अंग्रेजों पर ही आक्रमल किया था क्योंकि करनाटक अंग्रेजों का मित्र र लेकिन हैदर तो विचलित नहीं हुआ पर निजाम हैदर का साथ छोड़कर अंग्रेजों की ओर मिल गया और फिर हैदर ने फिर से मंगला और पर आक्रमल किया और अंग्रेजों की सेना को हरा करके उनको मद्रास तक पीछे धकेल ले गया हैदर ने फिर लगातार युद्ध पर अपनी बढ़त बनाये रखी और डेढ़ साल तक अनिरनायक युद्ध चलता रहा हैदर अली ने अंग्रेजों के विद्ध बाजी पलट दी थी और मद्रास को घेर लिया था अंग्रेज भैभीत हो गये और उनको एक तिरसकार पूर्ण संधी स्विकार करनी पड़ी जो संधी हुई थी चार अप्रेल 1779 को 4 अप्रेल 1769 को अब इस संधी के अनुसार दोनों पक्षों ने एक दूसरे के विजित प्रदेश लवटा दिये थे और आवस्यक्ता पढ़ने पर एक दूसरे को सहायता देने का वचन भी दिया था जब ही कोई बाहरी उन पर आक्रमल करेगा दोनों एक दूसरे की सहायता करेंगे और इस संधी को कहा जाता था मद्रास की संधी। इन सर्तों और इस संधी से पहला अंगल मैसूर युद्ध समाप्त हो चुका था। दूसरे आंगल मैसूर युद्ध का बैक्ग्राउंड तैयार हो रहा था।